नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. Chirag Paswan बुरे वक्त से गुजर रहे हैं और इस बुरे वक्त में दो लोगों का साथ अभी भी बरकरार है। एक हैं Krishna Singh Kallu जी, तो दूसरी ओर Amar Azad जी हैं, जो कि बीते विधानसभा चुनाव में इन्होंने चुनाव भी लड़ा था बोचहा विधानसभा क्षेत्र से। और आज Pashupati Paras एक बार फिर से प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और बीच प्रेस कॉन्फ्रेंस कर छोड़कर चले जाते हैं। कई सवाल मीडिया की तरफ से भी दागे जाते हैं, उन सवालों पर झुंझलाते हुए Pashupati Paras ये कहते हैं कि पार्टी को राष्ट्रीय स्तर पर ले जाना है और अध्यक्ष भी वो एक तरह से कह सकते हैं कि निर्वाचित हो गए हैं लोजपा के। आ, हम दोनों से बात करेंगे, Krishna Singh Kallu जी से और अमर आज़ाद से। सबसे पहले अमर आज़ाद जी से बात कर लेते हैं। राष्ट्रीय अध्यक्ष बन गए हैं Pashupati Paras जी।
गुट के कौन गुट के वो बने हैं, गुट के हैं और राष्ट्रीय अध्यक्ष। वो पहले भी प्रदेश अध्यक्ष थे पार्टी का, तो वो करते क्या थे? 2009 में लोकसभा का चुनाव हुआ, वो प्रदेश अध्यक्ष थे, bihar के जीरो सीट आया। 2010 में विधानसभा का चुनाव हुआ, bihar में तीन सीट आया। 2015 में देखिए उनका क्या परफॉर्मेंस रहा है। और एनडीए से जो गठबंधन करवाया गया वो तो चिराग पासवान जी करवाए। लोजपा का गठबंधन तो जब चिराग पासवान जी करवाएं गठबंधन तो देखिए परफॉर्मेंस क्या हुआ, छः सांसद हम लोगों का बना। तो वो गुट के हैं, उनके जो साथी तो कह रहे हैं कि सूरजभान सिंह कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि देखिए ये चिराग पासवान जी की पार्टी है, वही पार्टी के अध्यक्ष रहेंगे। तो एक तरह का हमें लग रहा है कि Pashupati Paras जी का ये लोग मजाक बना रहे हैं, एक मजाक के रूप में उनको सब ले रहे हैं और उनके साथ एक खेल खेला जा रहा है जो Pashupati Paras जी शायद समझ नहीं पा रहे हैं। लोग हंस रहे हैं उन पर, वो अध्यक्ष नहीं बने हैं, हास्य के पात्र बन गए हैं।
चलिए, कृष्ण कुमार कल्लू जी, उन्होंने कहा है आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में Pashupati Paras ने कि राष्ट्रीय स्तर पर लोजपा को ले आएंगे और निर्वाचित भी हो गए हैं राष्ट्रीय अध्यक्ष।
Pashupati कुमार पारस जी किस राष्ट्रीय कमेटी की बात कह रहे हैं, ये तो सबको समझ से परे है। बहरहाल उन्हें यह तय करना होगा कि वह किस पार्टी या किस गुट के राष्ट्रीय अध्यक्ष आज मनोनीत हुए हैं, क्योंकि जिस पार्टी को लेकर वह यह दावा कर रहे हैं कि लोक जनशक्ति पार्टी हमारी है और हम इसके राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, तो पशुपति कुमार पारस जी को यह जानकारी होना चाहिए कि लोक जनशक्ति पार्टी और बंगले को सजाने और संवारने का काम स्वर्गीय रामविलास पासवान जी ने किया था और कुछ दिन पूर्व लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय चिराग पासवान जी पार्टी विरोधी कार्य करने पर पशुपति कुमार पारस जी सहित चार सांसदों को बाहर का रास्ता दिखाया गया था। तो पशुपति कुमार पारस जी को यह तय करना होगा और लोगों को बताना होगा कि आखिर वो किस गुट के और किस दल के नेता हैं। देखिए, मंत्री के लालच में, नीतीश कुमार के बहकावे में पशुपति कुमार पारस जी अपना राजनीतिक कैरियर जो थोड़ा बहुत बचा हुआ था वह बर्बाद कर दिए। पशुपति कुमार पारस जी हमारे नेता थे और आज भी हम उनको अभिभावक तुल्य देखते हैं, क्योंकि हम लोगों ने भी उनके साथ काम किया है। बहरहाल अब वह कुछ किस गुट के हैं अध्यक्ष, यह पूरा bihar नहीं पूरा देश देख रहा है। मीडिया के सामने ठीक से मुखातिब नहीं हो पा रहे हैं, गुस्से में देख रहे हैं कि मीडिया के जो प्रेस वार्ता है उसे वो छोड़ भाग जा रहे हैं। तो पशुपति कुमार पारस जी का एक उम्र हो गया था, गार्जियन स्वरूप बनकर उन्हें अच्छा से रहना चाहिए था, लेकिन उन्होंने, कहा जाता है कि हिंदू धर्म में इस बुढ़ापे में उन्होंने अपना गिंजन खुद ही कर लिया, जो ये बहुत ही अशोभनीय है। इसकी जितना भी निंदा की जाए वह कम है, क्योंकि नीतीश कुमार जी जो वर्तमान के मुखिया हैं हमारे bihar के, वह जोड़ तोड़ पर विश्वास करते हैं। मंत्री पद की लालच दी है उन्होंने। पशुपति कुमार पारस जी 2009, 2015, 2012 में भी प्रदेश अध्यक्ष के पद पर थे। उनके द्वारा जो परफॉर्मेंस किया गया था,
यही तो वो कह रहे हैं कि बिना बताए हुए, बिना बेवजह उन्हें हटा दिया गया था प्रदेश पद अध्यक्ष के पद से।
देखिए मैं आप लोगों को चैनल के सामने स्पष्ट बता देना चाहता हूं, हमारे गार्जियन स्वरूप स्वर्गीय रामचंद्र पासवान जी की देहांत के बाद उनकी सच्ची श्रद्धांजलि स्वर्गीय रामविलास पासवान जी के सहमति से आदरणीय प्रिंस राज जी को प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया था और स्वर्गीय रामचंद्र पासवान जी की डेथ के बाद दलित सेना के जो पद था वो खाली था, इसलिए आदरणीय चिराग पासवान जी ने सर्वसम्मति से आदरणीय पशुपति कुमार पारस जी को ताज पहनाने का उन्होंने कार्य किया। सभी लोगों से मिल बैठकर बात कर, लेकिन पशुपति कुमार पारस जी को एक बार जरूर अपने परिवार और अपने पार्टी को लेकर उन्हें सोचना था। उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने अपने भतीजा, अपने बेटा, अपने खून, bihar का भविष्य चिराग पासवान जी के पीछे से पीठ में उन्होंने छुरा मारने का कार्य किया। आज बहुत दुख होता है। ऐसा नहीं है कि उस पार्टी को बनाने में पशुपति कुमार पारस जी का पसीना नहीं लगा था, लगा था, बट उस पसीने को आज उन्होंने खुद ही धो दिया। और यह बंगला लोक जनशक्ति पार्टी चिराग पासवान जी की थी, है और रहेगी। चूंकि चिराग पासवान जी का साथ उनके परिवार ने छोड़ा है, उनकी मां ने नहीं। और जिस पुत्र के सर पर मां का आशीर्वाद हो वह पुत्र कभी अधूरा नहीं हो सकता है। पार्टी हमारी मां है, चिराग पासवान जी की मां का आशीर्वाद उनके ऊपर है। यह धरती हमारी मां है और यह देश भी हमारी मां है।
चलिए एक और सवाल है अमर आजाद जी, सूरजभान सिंह ने कल कहा था कि अभी Pashupati Paras के अंडर में चिराग पासवान काम करें, आठ साल का राजनीतिक अनुभव है पशु चिराग पासवान को, बाद में उन्हें दे दिया जाएगा राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद, अभी जो है वो Pashupati Paras के अंडर में ही काम करें, क्या कहेंगे?
इसमें अंडर और बाहर काम करने का सवाल ही नहीं है। मैंने तो दो तीन दिन से मीडिया में यही कह रहा हूँ, अगर आपको कोई दिक्कत था, उन्हें राष्ट्रीय अध्यक्ष ही बनना था, तो वो चिराग पासवान से इस बारे में बात करते ना, क्योंकि वो प्रेजेंट में राष्ट्रीय अध्यक्ष है। ये तो बचकानी हरकत जैसा हो गया कि हमें खिलौना चाहिए, हमको दे ही दो, दे ही दो। ये तो बच्चे जैसा व्यवहार कर रहे हैं इतने बुजुर्ग होने के बाद भी। और उनको हमें पहले उनको हास्य का पात्र लोग समझ रहे हैं। जिस तरह से मैंने अभी देखा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बात किया, जिस तरह से वहाँ लोग एक्टिविटी कर रहे हैं, तो ये ये अच्छी राजनीति का संकेत नहीं है। उन्होंने अपने भविष्य पर, उनका अब उम्र समाप्त होने के कगार पर है और एक बहुत बड़ा दाग जो समाज का है वो ले लिए हैं Pashupati Paras चाचा जी। एक चाचा नीतीश कुमार जी हैं, दूसरे चाचा इधर पशुपति चाचा जी हो गए हैं। तो इस चाचा से तो पूरा bihar परेशान हो गया है और चाचा भतीजा का लड़ाई तो पूरा राजनीति, पूरा bihar और देश का एकदम चर्चा का विषय बना हुआ है। तो भतीजा का ही जीत होता होगा, चाचा का नहीं हो पाएगा।
एक आखिरी सवाल है कि आगे का रास्ता जाता किधर है, आप लोग क्या करेंगे? अध्यक्ष तो बन गए हैं Pashupati Paras.
अध्यक्ष को है ही नहीं, पार्टी का चुनाव आयोग जब तक कैसे वो कहेंगे कि अध्यक्ष ये मीडिया में चल रहा है, कहीं हमको तो लगता है सबको यही बोले अध्यक्ष बन गया। अरे कैसा अध्यक्ष, पांच को लोग को किसी को चाहेगा तो मिलके अध्यक्ष बना देगा। पार्टी का जो जनरल सेक्रेटरी है, पार्टी का जो ट्रेजरी है, ट्रेजर है, वो सब चिराग पासवान जी के साथ है। पार्टी का जो कोर कमेटी है, अन्य स्टेट के जो प्रेसिडेंट है लोक जनशक्ति पार्टी के, bihar के हर एक ज़िले में, bihar के हर एक ज़िले का जिला अध्यक्ष है, कार्यकर्ता है। मैं पंद्रह तारीख को भी बोला, बोला था कि पूरे bihar में आंदोलन होगा। अब देखिए आज पूरा अखबारों में न्यूज आया हुआ है, खबर आया हुआ कि सब कोई बोल रहे हैं, सोशल मीडिया पर अखबारों में छपा है कि चिराग जी हमारे नेता है, लोक जनशक्ति पार्टी चिराग का। और देखिए बंगला में दिया जो जलाने का काम किए थे वो स्वर्गीय रामविलास पासवान जी किए थे, और रोशनी जो देगा यही चिराग देगा, और कोई पशुपति नहीं है, वो पशुपति उनका नाम है, कहीं पशु ना बन के रह जाए, हमें तो ये लग जा रहा है।
आखिरी सवाल है मेरा कृष्ण कुमार कल्लू जी कि चिराग पासवान कब patna आ रहे हैं?
जैसा कि तमाम लोगों को यह जानकारी भी है कि काफ़ी दिनों से उनका तबीयत जो है अस्वस्थ चल रहा है और इस बीच में जिस तरीके से उनके साथ जो व्यवहार किया गया उनसे भी वह आहत हैं और समय के साथ दिव्यांशु जी हर कार्य होता है। और मैं आपको बता दूं कि दो से तीन दिनों में राष्ट्रीय अध्यक्ष जी patna के पावन धरती पर आएंगे और बहुत सारा उनके साथ खुशियां लेकर वो आ रहे हैं।
चलिए, एक बड़ी खबर दे रहे हैं कि दो से तीन दिनों बाद चिराग पासवान जो हैं वो patna आ रहे हैं। हमने दोनों नेताओं से बात करवाया। चिराग पासवान के लिए ये वक्त नाजुक है, बुरा है, लेकिन इन दोनों नेताओं ने उनका साथ नहीं छोड़ा, मजबूती के साथ डट कर खड़े हैं। लोजपा कार्यालय तक गए और दरवाज़ा खुलवाया, अंदर दाखिल होने की कोशिश की और लगातार ये कह रहे हैं लोजपा पार्टी जो है वो चिराग पासवान की है और चिराग पासवान की ही रहेगी। इसके लिए चाहे कितना भी संघर्ष करना पड़े, ये दोनों Amar Azad हों चाहे Krishna Singh Kallu जी हैं, वो कह रहे हैं कि चिराग पासवान के साथ हैं और रहेंगे। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation.